आषाढ़ माह की gupt navratri इस साल बहुत खास होने वाली है। तंत्र मंत्र साधना के साथ देवी दुर्गा की पूजा शुभ फलदायी होती है। आइए जानते हैं कब है ashad gupt navratri 2024। सनातन धर्म में नवरात्रि का विशेष महत्व होता है। नवरात्रि के दिनों में देवी माँ के नौ स्वरूपों की पूजा आराधना की जाती है। साल में चार बार नवरात्रि का पर्व मनाया जाता है, जिसमें एक चैत्र नवरात्रि, दूसरा शारदीय नवरात्रि और दो gupt navratri. तंत्र मंत्र की साधना में लीन रहने वाले लोगों के लिए gupt navratri बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। कब है ashad gupt navratri? पंचांग के अनुसार आषाढ़ माह की gupt navratri का शुभारंभ शनिवार 6 july से शुरू हो रहा है और इसका समापन सोमवार 15 july को होगा। gupt navratri 9 दिन नहीं बल्कि इस बार 10 दिनों का है। माता रानी के भक्त gupt navratri के दौरान माँ दुर्गा के विभिन्न स्वरूपों की पूजा अर्चना करते हैं। माता रानी के भक्त gupt navratri के दौरान माँ दुर्गा के विभिन्न स्वरूपों की पूजा अर्चना करते हैं। इस दिन श्रद्धालु निराहार या फलाधार रहकर माँ दुर्गा की आराधना करते हैं। प्रतिपदा तिथि में घर व मंदिर में कलश स्थापना की जाएगी। इस साल आषाढ़ मास के gupt navratri में माता रानी की सवारी होगी घोड़ा। साल भर में चार नवरात्रि का त्योहार मनाया जाता है। चैत्र और शारदीय नवरात्रि में माता दुर्गा के नौ रूपों की पूजा आराधना की जाती है, लेकिन gupt navratri में माता दुर्गा के दस महाविद्याओं की तांत्रिक विधि से पूजा आराधना की जाती है। इस साल आषाढ़ माह में चतुर्थी तिथि की वृद्धि होने के कारण gupt navratri 10 दिन तक चलेगी। 10 दिनों में माता दुर्गा की पूजा पूरी तांत्रिक विधि से गुप्त तरीके से की जाएगी। इससे माता दुर्गा की विशेष कृपा प्राप्त होने वाली है। वहीं gupt navratri की शुरुआत के दिन अमृत सिद्धि योग का भी निर्माण हो रहा है, जो काफी शुभ है। तो gupt navratri 2024 में कब है घट स्थापना का शुभ मुहूर्त? इस बार gupt navratri में दो मुहूर्त बताए गए हैं। पहला मुहूर्त नवरात्रि के पहले दिन विधि विधान के साथ घट स्थापना किया जाता है। वहीं आषाढ़ महीने की gupt navratri की घट स्थापना का मुहूर्त 6 july सुबह पाँच बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सात बजकर छब्बीस मिनट तक कर सकते हैं। अगर इस मुहूर्त में कलश स्थापना नहीं कर पाते हैं, इसका दूसरा मुहूर्त है अभिजीत मुहूर्त। तो अभिजीत मुहूर्त सुबह 11 बजे से लेकर 12 बजे तक कर ले। इन दो मुहूर्त में कलश स्थापना करना शुभ रहने वाला है। नवरात्रि में माता दुर्गा के वाहन का विशेष महत्व होता है। gupt navratri की शुरुआत 6 july दिन शनिवार को होने जा रहा है। दिन के हिसाब से माता दुर्गा घोड़े पर सवार होकर धरती पर आने वाले हैं। माना जाता है कि जब घोड़े पर सवार होकर माता दुर्गा आएगी तो प्राकृतिक आपदा की आशंका होती है। आइए जानते हैं gupt navratri के व्रत और नियमों के बारे में। gupt navratri के दौरान सात्विक भोजन लेना उचित माना जाता है। माँ दुर्गा स्वयं एक नारी है, इसीलिए नारी का सदैव सम्मान करना चाहिए। जो नारी का सम्मान करते हैं, माँ दुर्गा उन पर अपनी कृपा बरसाती है। नवरात्रि के दिनों में घर में कलेश, द्वेष या किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। कहते हैं कि ऐसा करने से बरकत नहीं होती है। नवरात्रि के दौरान स्वच्छता का विशेष ध्यान रखना चाहिए। सुबह जल्दी उठकर स्नान करके साफ वस्त्र धारण करने चाहिए। नवरात्रि के दौरान काले रंग के वस्त्र नहीं धारण करने चाहिए और ना ही चमड़े के बेल्ट या जूते पहनने चाहिए। मान्यता है कि नवरात्रि के दौरान बाल, दाढ़ी और नाखून नहीं काटने चाहिए। नवरात्रि के दौरान बिस्तर पर नहीं बल्कि जमीन पर सोना चाहिए। घर पर आए किसी मेहमान का अपमान ना हो, ये बात का ध्यान रखना चाहिए। आइए जानते हैं गुप्त नवरात्रि में लगने वाली पूजा सामग्री के बारे में। माँ दुर्गा की प्रतिमा या चित्र, सिंदूर, केसर, कपूर, जौ, धूप, वस्त्र, दर्पण, कंघी, कंगन चूड़ी, सुगंधित तेल, बंधनवार, आम के पत्ते, लाल पुष्प, दुर्वा, मेहंदी, बिंदी, साबुत सुपारी, हल्दी की गांठ और पीसी हुई हल्दी, पटरा, आसन, चौकी, रोली, मौली, पुष्पहार, बेलपत्र, कमलगट्टा, जौ, बंधनवार, दीपक, दीपबत्ती, नैवेद्य, मधु, शक्कर, पंचमेवा, जायफल, जावित्री, नारियल, आसन, रेत, मिट्टी, पान, लौंग, इलायची, कलश, मिट्टी या पीतल का कलश, हवन सामग्री, पूजन के लिए थाली, श्वेत वस्त्र, दूध, दही, ऋतुफल, सफेद और पीली सरसों, गंगा जल आदि। तो ये है नवरात्रि में लगने वाली पूजा सामग्री। आइए जानते हैं गुप्त नवरात्रि की पूजा विधि। सुबह जल्दी उठकर सभी कार्यों से निवृत्त होकर नवरात्र की सभी पूजन सामग्री को एकत्रित करें। माँ दुर्गा की प्रतिमा को लाल रंग के वस्त्र में सजाए, मिट्टी के बर्तन में जौ के बीज बोए और नवमी तक प्रतिदिन पानी का छिड़काव करें। पूर्ण विधि के अनुसार शुभ मुहूर्त में कलश को स्थापित करें। इसमें पहले कलश को गंगा जल से भरे, उसके मुख पर आम की पत्तियां लगाए और उस पर नारियल रखे। कलश को लाल कपड़े से लपेटे और कलावा के माध्यम से उसे बांधे। अब इसे मिट्टी के बर्तन के पास रख दे। फूल, कपूर, अगरबत्ती, ज्योत के साथ पूजा करें। नौ दिनों तक माँ दुर्गा से संबंधित मंत्र का जाप करें और माता का स्वागत करके उनसे सुख समृद्धि की कामना करें। अष्टमी या नवमी को दुर्गा पूजा के बाद नौ कन्याओं का पूजन करें और उन्हें तरह तरह के व्यंजनों का भोग लगाए। आखिरी दिन दुर्गा के पूजा के बाद घट विसर्जन करें। माँ की आरती गाए, उन्हें फूल चावल चढ़ाए और बेदी से कलश को उठाए। तो ये है नवरात्रि की पूजा विधि। आपका दिन शुभ रहे।